हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो एजसेसी अड़ा, एजसेसी अड़ा यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथ यो का एक बार फिर से हारदिक स्वागत है तो पहरे बचों, आज की क्लास में हम करने वाले हैं, हमने जो एड़र्टाइजमेंट नमबर 15 2019 में पूछे हुए हरियाना जी के के, जो भी रिसेंटली पेपर हुए हैं, क्वेस्टन की सीरीज टार्ट के लिए, जिसमें जो सलेक्टिड क्वेस्टन हैं, जो नए क्वेस्ट जरूर करें, साथी बैल आइकन दबाएं, ताकि कोई भी नई वीडियो आती है, उसका जो नोटिफिकेशन है, वो आपको मिल जाए, और पहरे बचों, यदि आप पीडियाप लेना चाहते हैं, तो फ्री ओप कोस्ट पीडियाप है, आप टेलिग्राम से डाउनलोड कर सकत हो, तो पैरे बचों, आज की कलास का हमारा जो फर्स्ट क्वेस्टन है, उसमें क्या दिया गया है, क्वेस्टन नमर फिप्टी फाइव देखेंगे, हरियानं में 1909 में किस बैराज की जगा हां हत्नी कूंट बैराज नहीं ले ली थी, तो पैरे बचों, 1909 में इसका नाम क जाद रख दिया गया था हाथ निकूंड बैराज सिद्धी सिद्धी बात अपने आप ओपन कर दिया यहां पर चार उप्शन अपने सामने है ओटु बैराज ताजेवाला बैराज अनंगपूर डैम इन में से कोई नहीं तीनों के तीनों जो उप्शन दिया है ना पहरे पहरे बात आती है ओटु बैराज की यह सिर्शा जिले के अंदर है अनंगपूर डैम यह फ्रीदाबाद के अंदर है और इसको किस अन्य नाम से जाना जाता है पहरे बत्चों ग्रिविटी डैम के नाम से जाना जाता है अगला क्वेस्टन दोगा क्वेस्टन नमबर 66 यह अपना पॉल्टिकल साइंस का क्वेस्टन दिया वाया दा यूनियन एक्जेक्योटिव कंसिष्ट ओफ इसारा यहीं से कट गया तो यूनियन एक्जेक्योटिव के अंदर कौन-कौन होता है पहरे बत्चों संग की कारिया कारेणी में कौन-कौन सामिल होता है तो पहरे बत प्रेजिडेंट होगा, वोईस प्रेजिडेंट होगा काउंसिल ओफ मिनिस्टर विद प्राइम मिनिस्टर तो पेरे बचो ये सारे लोग उसके अंदर सामिल हो जाएंगे अगला जो क्वेस्टन हमारा दिया हुआ है क्वेस्टन नमबर 72 ध्यान से देखो साइन्स का क्वेस्टन आगया पेरे बचो ओक्सिजन की आएनिकरन उर्जा डेस से कम है क्या कह रहा है? पेरे बचो ध्यान से पड़ो आएनिजेशन एनरजी ऑफ औक्सिजेजन is less than that of किसे कम है? पेरे बचो कर्बंज होता है इसको क्या बोलते हैं टेट्रावेलेंट तो पेरे बचो आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फोर्मेशन आप सभी के साथ सेयर करता हूँ H.S.S.C. मैट्स मैराथन 2015-2021 जितने भी H.S.S.C. ने अभी तक पेपर लिये हैं और जितने भी मैट के क्वेशन पूछे गए हैं वो सारे के सारे मैंने एक वीडियो में लगातार 12 गंटे की वीडियो है पेरे बचो इस वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा टोपिक वाइज क्वेशन करवा रखे हैं चाहिए किसी भी पेपर की बात कर ले हर पेपर के क्वेशन पेरे बचो आप लोगों को मैंने करवाए हुए हैं तो पेरे बचो सेम कलास की एक पीडियेफ है ये पीडियेफ पेरे बचो सहड़े 500 प्लस क्वेशन विद सोल्यूशन आपको मिलने वाली है इसकी जो कोश्ट पड़ेगी आपको वो पड़ेगी आरस 30 यानि कि only 30 रुपे आपको ये नंबर दिया हुआ है इस नंबर पर इसकी पेमेंट करनी है और अपना सक्रीन सोट वट्सेप कर देना आपको तुरंत परभाव से PDF प्रवाइड करवा दी जाएगी यदि आप बिना सोल्यूशन की सेम पीडियाप है पैरे बचो एक ही परचेज करनी है दोनों में क्वेस्टन सेम है 20 रुपे में जो PDF है उसमें आपको सोल्यूशन नहीं मिलेंगे वो PDF आप चाहो तो कोई एक इन में से परचेज करते हो वो डिपेंड करता है आपकी सोच के उपर आपकी मरजी के उपर तो पैरे बचो 30 रुपे वाली PDF सबसे बैस्ट है विद सोल्यूशन आपको मिलेगी और पैरे बचो 12 गंटे की कलास हर चीज का लिंक चोब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा सारी information आप वहाँ से ले सकते हो और पैरे बचो ये PDF आपके आने वाले पेपर में रामबान का काम करेगी आगे बढ़ते हैं अपने next question की तरह पैरे बचो उमारा अहमद अली गुलाम खान पिल्कुल जबर्दस्त question पूछा हुआ पैरे बचो पानिपत हिसार बहादुरगड फारुक नगर तो पैरे बचो राइट अंसर क्या हो जाएगा अपना डी ओप्शन फारुक नगर तो पैरे बचो फारुक नगर हमारा का आपर पड़ेगा सबी बच्चे कोमेंट करके बताएंगे मुझे पानिपत से किस ने जो अठारा सु सताउन की करांति का नेत्री तो किया था वो किया था पैरे बचो अपना इमाम अली कलंदर ने नेक्ट क्वेस्टन क्या हो जाएगा हमारा क्वेस्टन नमबर 88 हिंदी से क्वेस्टन आया हुआ है जिस समस्त पद का उत्तर पद परदान होता है उसे डैस समास कहा जाता है तो पहरे बचो उत्तर पद का मतलब क्या होता है उत्तर पद का मतलब होता है दूसरा पद कौन स पद पहला पद तो परवचो उसमें अंसर क्या होगा अव्यवाव समास और इस question का अंसर क्या होगा तत्पूरुस समास द्यान से question को पढ़ना है और जवाब देना है question number 90 समुच्य बोधक अव्यवय को डैस भी कहते हैं योजग वाच्य सूचक इन में से कोई नहीं तो राइट अंसर क्या रहे गा हमारा योजग समुच्य बोधक अव्यवय को क्या कहते है प्यरवचो योजग कहा जाता है अगला जो question आता है वो आता है question number 66 हरियाना में मावट वर्सा क्या होती है प्यरवचो यह मावट यहां पर लिखा हुआ है लेकिन इसको कही बार मतलब जो इसकी जो ओरिजिनल लेंग्वेज है उसमें इसको लिखा जाता है महावट इस तरह से ठीक है यहां पर मावट लिख दिया ऐसे सची की फितरत रही है वो सब लगेज सब्सक्राइब al दोप्यर में होने वाली बारीश वारेषिकर के अलग अलग समय पर होने वाली समय भारेषिया व्यश्य तो पैरेबच्टिं राइट अंसर हमारा क्या हो जाएगा वी पस्दिमी विख्शूप के कारण होने वाली बारिस और इसी से पैरे बचो पंजाब के अंदर सबसे ज़्यादा बारिस होती है सर्दियों के समय में और हर्यान में भी सर्दियों में पस्ची में भी एक सोब से ही बारिस होती है महावट ही बोला जाता है उसको next question क्या है लंदन में इंडिया हाउस नामक संग की स्थापना किस के द्वारा की गई थी तो पैरे बचो किस की स्थापना की गई है इंडिया हाउस संग का नाम है और पैरे बचो किस ने की है वीडी सावरकर हर्द्याल मदनलाल डिंगरा स्याम जी क्रिशन वर्मा तो राइट अंसर क्या हो जाएगा पहरे बच्छों हमारा श्याम जी क्रिशन वर्मा ने इंडिया हाउस की स्थापना कहां पर की थी लंदन में अगला जो क्वेस्टिन है वो आया हमारा क्वेस्टिन नमबर 69 हरियाना का रोज का मेव ओद्योकिश टेट कहां स्थीत है तो परवचो इस तरह का हर एक बार हर एक पेपर में एक दो क्वेस्टिन नई देखने को ज़रूर मिलते हैं आपके आने वाले पेपर में भी इस तरह का क्वेस्टिन आने की पूरी-पूरी संभावना है और इसके अंदर परवचो जैसे की इंडुस्ट्रियल इस्टेट बना दिया जाता है जहां पर इंडुस्ट्रीज वगएरा होती है तो यह कहां पर है गुरुग्राम जिले के अंदर और परवचो यहां पर एक क्वेस्टिन और बता देता हूं आप लोगों को परिदाबाद जिले को क्या कहा जाता है हरियाना की ओद्योगी नगरी अगला क्वेस्टिन क्या होगा क्वेस्टिन नमबर 71 परवचो बहुत जबरदस्ट क्वेस्टिन है हरियाना में राष्ट्रिया आरदर भूमी सनरक्षन कारियकरम के अंतरगत कितनी आरदर भूमियों को मानेता दी गई है क्या है परवचो ये वैटलैंड के उपर बात करेगा ए उप्षन 3,4,2 और 1 तो परवचो हरियाना के अंदर राष्ट्रिया आरदर भूमी सनरक्षन कारियकरम के अंतरगत कितनी आरदर भूमियों को मानेता दी गई है दो को लेकिन परवचो अगर आप उठा कर देखोगे ये रामसर साइट होती है वैटलैंड जो होती है मारी ये रामसर साइट बोलते है इनको तो परवचो अगर देखा जाए ओल इन्डिया के अंदर कितनी रामसर साइट है बी आलिच रामसर साइट जो वो दी गई है और उन में से एक भी हरियाना के अंदर नहीं है लेकिन परवचो H.S.S.C. ने माना की हरियाना के अंदर कितनी है दो है तो हमें दो के साथ जाना पड़ीगा next question क्या होगा हमारा question number 51 हरियाना की रानिया रियासत को British East India Company ने क्यों मिला लिया तो पहरे बच्चों क्यों मिलाया गया A option रानी रामकोर की एक समता B option जो है पहरे बच्चों राजा अजीत सिंग द्वारा किया गया विद्रो रानी चांदगोर की मृत्यू या फिर नवाब जबीद खान के द्वारा किया गया विद्रो तो राइट अंसर क्या होगा पहरे बच्चों नवाब जबीद खान के द्वारा किया गया विद्रो हरियाना की रानिया रियासत को British India Company में मिलाने का कारण था अगला जो QUESTION है वो क्या है तिपरा पहाड़ यां हरियाना में किस नधी के उत्तर बेशती थे थे तो भी किस नधी के उत्तर में स्ती थे थे पहरे बच्चों ये गगर यमुना मारकंड़ा या सरसवती सरस्वती चोटांग है पहरे बच्चों ये गया था इसे वर्ष 1988 में राष्ट्रिय आर्दरभूमी गोशित किया गया है यह जील कहां पर पड़ती है पैरे बचो चंडीगड कुरुक्षेतर फरीदाबाद करनाल तो पैरे बचो राइट अंसर हमारा क्या रहेगा इस क्रफिये हजी तो पैरे बचो यहां पर देक सकते हो अपना कम्प्लीट मैच का कोर्स पैरे बचो जो और स्थमेटिक प्लस एडवांस कम्प्लीट कवर किया गए पैरे बचो और इसकी कोष्ट पड़ेगी वह तीन-ो 9 or circa के लिए रहेगी तो पैरे पेरेबचो कीमते बढ़ भी सकती हैं लेकिन वरतमान की जो कीमत है वो 349 रुपए हैं इससे कम कोश्ट पर ये कोरस नहीं आएगा पेरेबचो ये इसकी लास्ट एंड मिनिमम एड फाइनल कोश्ट है तो पेरेबचो 89-10-14-12 इस नंबर पर पेमेंट करें सक्रीन सोट वट्स आपके तो पेरेबचो इसकी सारी इंफ्रमेशन आपको प्रवाइड करवा दी जाएगी मातर 349 रुपए में 100 पलस क्लास आपको देखने को मिलेंगी और ये लास्ट एड मिनिमम कोश्ट है अगर कोई बच्छा ये सोच के बैटा कि इससे भी कम कोश्ट में आएगा तो प पेरेबचो लगातार 12 गंटे की मैंट की माराथन कलास हुए थी सलेक्षन पक्का करने वाली कलास थी पेरेबचो और यह जो पीडियाएप है पेरेबचो अगर आप इस पीडियाप को पढ़के जाओगे तो आपको बहुत जादा हैल्प मिलने वाली है एक्जाम में ये मा कभी फिर बाद में कहो पैरे बच्छो क्योंकि पैरे बच्छो जो पीडियाफ है वो 30 रुपेगी पढ़ेगी आपको सॉल्यूशन के साथ बैस्ट पीडियाफ है पैरे बच्छो उन्हासी एठासी दस चोदा बारा इस नंबर पर पेमेंट करते ही आपको वाट्साइप कर द पैरे बच्छो साइंस और इंडियाजी के से कुछ अलग तरह के क्वेस्टन पूछे गए थे जो थोड़े से टफ होते हैं वो मैंने करवा दिया पैरे बच्छो आप लोगों को लगबग हमारे सभी क्वेस्टन जो वो कंप्लीट हो गए हैं अगर मुझे कुछ और नए क् आउंगा तब तक के लिए जय हिन जय बारत जय किसान